Hello guys, मेरा नाम है देव और आप सभी लोगों का मेरे इस YouTube channel Tech Dev में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हमारे जो गूगल एडसेंस का पैसा होता है ये हमारे अकाउंट में कब transfer होता है। अगर आपका पैसा टाइम से transfer नहीं हुआ तो आपका पैसा कब transfer होगा, वो सब मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है मेरा पूरा का पूरा अमाउंट जो 21 तारीख को मेरे बैंक अकाउंट में transfer होना था, लेकिन आज है 22 तारीख और जो मेरा ये अमाउंट है ये अभी भी मेरे बैंक अकाउंट में transfer नहीं हुआ है। जैसे कि आपको मैं यहाँ से एक दिखा भी देता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया what is today, तो आप देख सकते हैं आज है 22 नवंबर 2022। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो अभी भी अर्निंग है ये मेरा गूगल एडसेंस के अंदर दिखाई दे रहा है और ये transfer अभी भी नहीं हुआ है। तो अगर आपके भी गूगल एडसेंस में यही प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आपका गूगल एडसेंस का अमाउंट है ये 21 तारीख से लेके 26 तारीख के अंदर ये कभी भी आपके बैंक अकाउंट में transfer हो सकता है। अगर आपका अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में transfer नहीं हुआ है तो आप 26 तारीख तक वेट कर लीजिए, आपका जो पेमेंट है वो transfer हो जाएगा। अगर आपको इसका गाइडलाइन देखना तो आपको यहाँ पे हेल्प वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे सर्च हेल्प पे क्लिक करके आपको यहाँ पे टाइप करना है पेमेंट। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया पेमेंट। पेमेंट टाइप करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे यहाँ पे आ गया payment timelines for AdSense, तो आप एक बार यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे ड्रॉप डाउन करके नीचे की तरफ आ जाना है। नीचे की तरफ आने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है issue a payment between the twenty first and the twenty sixth of the month. तो जो आपका पैसा है वो आपके अकाउंट में 21 तारीख से लेके 26 तारीख के अंदर किसी भी दिन transfer हो सकता है। तो अगर आपका जो पैसा है वो 21 तारीख को transfer नहीं हुआ और आज 22 तारीख या 23 तारीख हो गया है तो आप 26 तारीख तक वेट कर लीजिए, आपका जो गूगल एडसेंस का पैसा है वो आपके अकाउंट में transfer हो जाएगा। तो चलिए इसी जानकारी के साथ आज का ये जो वीडियो है ये समाप्त करते हैं। अगर आप लोगों को ये जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में दिए गए घंटी को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी इसी तरह का और वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो thanks for watching my video.